हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोगों का C G P S C mains paper seven का समाजशास्त्र का जो भाग है वो चलते आ रहा है और इससे पहले भी हम लोगों ने कुछ टॉपिक को कवर किए हुए हैं, उसका वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, आप लोग जाइए वहाँ से वीडियो को देख लीजिए। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, वो बात करेंगे हम लोग वर्ग के ऊपर कि जो समाज में जो वर्ग की जो अवधारणा पाई जाती है वो क्या होती है और वर्ग का निर्धारण किस आधार पर किया जाता है और वर्ग की कौन-कौन सी विशेषताएं होती है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा और चैनल में नए हो फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत ही मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं और समझते हैं बारीकी से कि जो वर्ग होता है वो क्या होता है। तो फ्रेंड्स, हम लोग क्या रहते हैं, हम लोग समाज में रहते हैं। तो समाज में ही छोटे-छोटे समूहों के रूप में वर्ग पाए जाते हैं। मतलब कहने का है कि जो वर्ग होता है वो समाज का वह हिस्सा होता है जिसमें उनको अलग आधार पर, मतलब कुछ योग्यता के आधार पर उसको वर्गीकृत किया जा सके, यही क्या होता है, वर्ग होता है। ठीक है, तो समझते हैं कैसे वर्ग होता है। तो ये हम लोग का समाज हो गया। अब समाज में क्या होता है, बहुत सारे लोग रहते हैं, समूह रहते हैं, है ना, समूह मिलके ही समाज बनता है। तो ये समूह जो होता है इसी में हम लोग यदि अलग-अलग आधार पर, कैसे अलग-अलग आधार पर, तो शिक्षा के आधार पर या फिर योग्यता के आधार पर या लिंग के आधार पर, निवास स्थान के आधार पर, आयु के आधार पर, तो इन आधार पर जब हम लोग लोगों को वर्गीकृत करते हैं, उनको अलग करते हैं, तो यही जो वर्गीकृत करने की जो अलग से जो प्रक्रिया होती है और इसमें जो लोग रहते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, अलग से वर्ग के रूप में जानते हैं। तो यही जो होती है फ्रेंड्स, वही को, उसी को बोला जाता है वर्ग। ठीक है, मतलब समाज का वह हिस्सा है, वर्ग समाज का वह हिस्सा है जिसमें योग्यता के आधार पर लोगों को अलग किया जाता है, अलग से पहचाना जाता है। तो यही जो व्यवस्था होती है ये वर्ग की व्यवस्था कहलाती है। और चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। तो वर्गों का, वर्गों की उपस्थिति सार्वभौमिक है। क्यों सार्वभौमिक है? क्योंकि जो वर्गों की जो कल्पना है, जो अवधारणा है, वो केवल समाज में ही नहीं, भारत में ही नहीं, बल्कि पूरे विश्व में वे वर्ग की अवधारणा प्रचलित है, पाई जाती है। ठीक है, तो इसीलिए इसको बोला गया है कि जो वर्ग है या फिर वर्ग की उपस्थिति सार्वभौमिक है, यूनिवर्सल है। विश्व में कोई भी समाज ऐसा नहीं जिसमें वर्ग ना पाया जाता हो, क्योंकि समाज में ही जब लोगों का उच्चतम, नीचतम और मध्यम जो कैटेगरी होती है, इसी के आधार पर हम लोग उसको पहचानते हैं। उनकी जो भी योग्यताएं हैं, उनकी आयु हो गया, जैसे कि हम लोग वृद्ध जन को लेते हैं तो वो अलग वर्ग में चला जाता है, वृद्ध वर्ग है ना, युवा वर्ग। तो ये इसी प्रकार से हम लोग जो लोगों का जो विभाजन करते हैं योग्यता के आधार पर, गुण के आधार पर, शिक्षा के आधार पर, संपत्ति के आधार पर, आयु के आधार पर, लिंग के आधार पर या फिर निवास स्थान के आधार पर, तो यही जो होता है वो क्या होती है, वर्ग होती है। मतलब हम लोग की पहचान के लिए वर्ग का निर्धारण हम लोग खुद करते हैं। आधुनिक समाज में तो स्तरीकरण का यह प्रमुख आधार है। और जो आधुनिक समाज अभी वर्तमान में जो कंडीशन चल रही है, तो इसके लिए जो स्तरीकरण की जो प्रक्रिया होती है, जो स्टेप बाय स्टेप चलती रहती है, तो इसके लिए जो Varg vyavastha है वो क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ अध्यापक है, उसके नीचे आता है छात्र। तो यहाँ पास यदि हम लोग उदाहरण से समझते हैं तो ये वर्ग की बात जब करते हैं तो स्तरीकरण में क्या होता है कि जो ये आ, अपना अध्यापक है, तो अध्यापक क्या करेगा, इसको ज्ञान प्राप्त, इसको ज्ञान प्रदान करेगा। तो ये ज्ञान प्रदान करके क्या बनेगा, कुछ ना कुछ तो ये भी बनेगा, चाहे वो छात्र बने, चाहे वो किसान बने, चाहे वो डॉक्टर बने, चाहे वो पुलिस बने। मतलब ये क्या होगा, ये स्तरीकरण की एक प्रक्रिया है। मतलब ये अपने अंदर जो भी गुण है उसको ये दूसरे को प्रदान कर रहा है, और ये इसको प्रदान कर रहा है तो ये भी किसी को प्रदान करेगा। ठीक है, ये भी कुछ पोजीशन में पहुंच जाएगा, इसके बाद फिर ये भी उसको दूसरे को प्रदान करेगा, वो भी फिर दूसरे को प्रदान करेगा। तो इस प्रकार से क्या होगी, स्तरीकरण की जो प्रक्रिया होगी वो निरंतर चलती रहती चलती रहेगी। ठीक है, तो इस आधार पर क्या होता है फ्रेंड्स, ये जो होता है वो आधुनिक समाज में स्तरीकरण की प्रक्रिया होती है। इसके इसलिए मार्क्स कहते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, परंतु अधिक स्पष्ट आधारभूत रूप में वह एक प्राणी, वर्ग प्राणी है। ठीक है, तो कहने का मतलब इनके द्वारा यही है कि जो मनुष्य होता है वो क्या है, एक सामाजिक प्राणी है जो समाज में ही रहता है। ठीक है, और ये देखा जाए तो क्या है, स्पष्ट रूप से आधारभूत जो रूप में देखा जाए तो वह एक प्रकार के क्या है, वर्ग में ही रहने वाला एक प्राणी है, मतलब वर्गीय प्राणी है। ठीक है, वो अपने वर्ग के आधार पर वो पहचाना जाता है। ठीक है, अपनी योग्यता के आधार पर उसका वर्ग निर्धारण होता है और वर्ग के आधार पर उसको समाज में पहचाना जाता है और वहाँ उसको मान सम्मान दिया जाता है। ठीक है, आगे है, समान सामाजिक परिस्थिति वाले समूह ही समाज में वर्गों का निर्माण करते हैं। और जिस परिस्थिति में समाज में जो लोग रहेंगे वो उसी परिस्थिति के जो लोग रहेंगे और या फिर समाज रहेंगे, तो उस आधार पर ही वो उस परिस्थिति को ढालने का प्रयास करेंगे। तो इसीलिए बोला गया है कि समान सामाजिक परिस्थिति वाले समूह ही समाज में वर्गों का निर्माण करते हैं। मतलब जो व्यक्ति जिस वर्ग का होगा वो उसी वर्ग का क्या करेगा, निर्धारण करेगा। ठीक है, मतलब समान सामाजिक परिस्थिति वाले, मतलब जो समाज में है वो समान परिस्थिति वाले हैं, तो उसी परिस्थिति के आधार पर वो दूसरा उसी समाज में क्या करेगा, दूसरे वर्ग का निर्धारण करेगा या फिर उसी वर्ग का निर्धारण करेगा। ठीक है, सेकंड है बाटोमोर। तो बाटोमोर के अनुसार बोला गया है कि वर्ग मुख्यतः समूह होते हैं, वे अपेक्षाकृत उन्मुक्त होते हैं, बंद नहीं। तो कहने का मतलब यह है कि बाटोमोर के द्वारा कहा गया है कि वर्ग क्या है, मुख्य रूप से समूह होता है। ठीक है, लोगों का समूह है, वे अपेक्षाकृत क्या है, उन्मुक्त है, मतलब क्या है, स्वतंत्र है, जिसमें कभी भी वर्ग में कोई भी व्यक्ति जा सकता है और वर्ग से कभी भी वह व्यक्ति वापस आ सकता है। तो इस आधार पर जो होता है ये क्या है, एक प्रकार की स्वतंत्र व्यवस्था होती है, इसमें कोई बंद व्यवस्था नहीं होती। तो इसलिए ये है वो कौन-कौन सी विशेषताएं होती है। तो इसमें पहली विशेषता जो आती है वो है समूहों का उतार चढ़ाव। अब इसमें समूहों का उतार चढ़ाव कहने का मतलब यही है कि जो संस्था स्थानांतरण जो व्यवस्था होती है, क्या बोलती है, तो संस्तरात्मक व्यवस्था। ठीक है, तो वर्ग की सर्वश्रेष्ठ विशेषता यह है कि जो यह उतार चढ़ाव की जो व्यवस्था होती है वो क्या होती है, एक निश्चित क्रम में होता है, जिसमें कुछ वर्ग ऊपर, कुछ वर्ग मध्यम और कुछ वर्ग निरंतर के माने जाते हैं। तो कहने का मतलब यही चीज़ है कि इसमें होता क्या है, तो ये जो उतार चढ़ाव की प्रक्रिया हमेशा ये प्रक्रिया चलती रहती है। और इसमें क्या होती है, तो कुछ वर्ग क्या होती है, उच्च वर्ग के होते हैं, है ना, कुछ वर्ग क्या होते हैं, उच्च वर्ग के होते हैं, कुछ वर्ग क्या होते हैं, मध्यम वर्ग के होते हैं, और कुछ वर्ग क्या होते हैं, वो निम्न वर्ग के होते हैं। ठीक है, तो इस आधार पर जो प्रक्रिया होती है वो हमेशा चलती रहती है। और इसी कार्यक्रमानुसार देखा जाए तो इन्हें सामाजिक प्रतिष्ठा, शक्ति व सुविधाएं प्राप्त होती है और इसी आधार पर ये क्या होती है, इन लोगों को शक्ति और प्रतिष्ठा समाज में प्राप्त होती है। जैसे कि यहाँ पास उच्च वर्ग है, मध्य वर्ग है और निम्न वर्ग है, तो इस श्रेणी के आधार पर इसको समाज में मान सम्मान प्राप्त होती है। यदि मैं उदाहरण के लिए यहाँ लेता हूँ तो हम लोग इसको अच्छा सर्वश्रेष्ठ उदाहरण ले लेते हैं। तो यहाँ पास उदाहरण के लिए हम लोग लेते हैं तो हम लोग के सामने आता है, एक होता है पुलिस वर्ग को लिया जा सकता है, यहाँ पुलिस को ले लेते हैं। ठीक है, पुलिस को ले लिए। अब पुलिस के बाद क्या होता है, जिला स्तर पर पुलिस अधीक्षक होता है। ठीक है, तो जिले स्तर पर क्या होता है, पुलिस अधीक्षक होता है। अब उसके बाद फिर क्या होता है, उप पुलिस अधीक्षक होता है, उप पुलिस अधीक्षक होता है। उसके बाद क्या होता है, इंस्पेक्टर होता है, इंस्पेक्टर। उसके बाद क्या होता है, सब इंस्पेक्टर होता है।
ठीक है, तो यहीं तक ले लेते हैं। तो इसमें कहने का मतलब यही है कि एक स्तर की प्रक्रिया होती है। इसमें क्या है, सबसे उच्च में पुलिस अधीक्षक हो गया, उसके बाद क्या है, उप पुलिस अधीक्षक हो गया, फिर उसके बाद इंस्पेक्टर, उसके बाद सब इंस्पेक्टर। तो कहने का मतलब यही है कि जो ये प्रक्रिया होती है वो एक स्टेप बाय स्टेप होती रहती है और ये सदा चलती है। और इसको पद के आधार पर समाज में क्या होती है, इसको मान सम्मान दिया जाता है। जैसे कि ये पुलिस अधीक्षक हो गया तो इसको क्या है, समाज में उच्च मतलब मान सम्मान इसको प्राप्त होगा। अगर उसके बाद देखा जाए तो ये उप पुलिस निरीक्षक है, उसको समाज में स्थान प्राप्त होगा, मान सम्मान मिलेगा। उसी प्रकार से इंस्पेक्टर को मिलेगा और उसी प्रकार से ये सब इंस्पेक्टर को मिलेगा। मतलब इनकी योग्यता के आधार पर समाज में इसको सुख समृद्धि और शक्ति सुविधाएं प्राप्त होती है। तो यही होती है हम लोगों का वर्ग, ठीक है। और इसी को बोला गया है उतार चढ़ाव की प्रक्रिया, ठीक है। तो पहली विशेषता इसकी यही है कि उतार चढ़ाव इसमें पाई जाती है, ठीक फ्रेंड्स। कोई कभी पुलिस अधीक्षक बन गया तो कोई कभी उससे नीचे का बन गया, या फिर उससे नीचे का है तो कोई ऊपर का बन गया। तो इस प्रकार से जो ये प्रक्रिया होती है वो चलती रहती है, ठीक है। सेकंड आता है वो है समान परिस्थिति। एक वर्ग के लोगों की समान परिस्थिति होती है। तो यहाँ पास कहने का मतलब है कि जो समाज में जो एक परिस्थिति के जो वर्ग रहेंगे वही क्या करेंगे, उसी परिस्थिति के जो परिस्थिति है उसका क्या करेंगे, निर्धारण करेंगे, वैसी ही वो वर्ग का उसका निर्धारण करेंगे। तो ये सेकंड विशेषता इसकी यही हो जाती है कि समान परिस्थिति एक वर्ग के लोगों का समान परिस्थिति होती है। मतलब जो समाज में, जिस समाज में जिस प्रकार की परिस्थिति है वर्गों की, तो उसी समाज में उसी परिस्थिति को वहाँ अपनाया जाता है। तो यही बात हुआ यहाँ बोला गया है कि समान परिस्थिति एक वर्ग के लोगों की समान परिस्थिति होती है। नेक्स्ट पॉइंट है वो है ऊंच नीच की भावना। और इसमें जो पद के अनुसार या फिर लिंग के अनुसार या फिर आयु के अनुसार से देखा जाए तो इसमें ऊंच नीच की भावना विशिष्ट रूप से यहाँ देखने को मिलती है। जो जिस उच्च पद पर होगा वो अपने से निम्न पद की क्या करेगी, उसकी आलोचना करने लगेगा, है ना। मतलब उसमें क्या होगी, ऊंच नीच वाली भेदभाव वाली भावना देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट है वो है वर्ग चेतना। अब वर्ग चेतना कहने का मतलब ये है कि जो समाज में जितने लोग रहते हैं उसमें क्या होते हैं, वर्ग रहते हैं। तो वर्ग के जितने भी लोग रहेंगे प्रवर्ग के, तो वो क्या करेंगे, अपनी जो सामाजिक बुद्धि है उसकी चेतना के हिसाब से वो क्या करेंगे, अपनी जो भी कमियां हैं वर्ग की उनको समझने का प्रयास करेगा और उनको दूर करने का प्रयास करेगा। तो ये क्या है, वर्ग में क्या होती है, चेतना पाई जाती है। तो ये भी पॉइंट क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट है सीमित सामाजिक संबंध। अब सीमित सामाजिक संबंध कहने का मतलब है कि कोई भी वर्ग के लोग जब रहेंगे तो वो क्या करेंगे, अपने ही वर्ग को ज़्यादा महत्व प्रदान करेंगे दूसरे वर्ग को कम महत्व प्रदान करेंगे, मतलब कहने का है दूसरे वर्ग से वो क्या संबंध रखेंगे, औपचारिक संबंध रखेंगे, मतलब देखा चाल वाला, मतलब जितना काम है वो उतना ही वहाँ उसके द्वारा वहाँ बात किया जाएगा, उनकी, उनके साथ दिया जाएगा जितना ज़रूरत हो, लेकिन वो क्या करेगा, अपने वर्ग को ज़्यादा महत्व यहाँ प्रदान करेगा। तो यही चीज़ है सीमित सामाजिक संबंध यहाँ पाया जाता है, क्योंकि ये औपचारिक होता है, ऑफिशियली होता है। नेक्स्ट है वो है मुक्त द्वार। अब मुक्त द्वार कहने का मतलब यही है कि जो इसमें वर्ग जो होता है इसमें कोई भी व्यक्ति कभी भी आ सकता है, जा सकता है, इसमें किसी भी प्रकार का उस पर प्रतिबंध नहीं लगाया जाता, तो इसीलिए इसको क्या बोला गया है, मुक्त द्वार बोला गया है। ठीक है, सेकेंड विशेषता है वो महत्व का यहाँ महत्व नहीं, ठीक है, जन्म का महत्व नहीं। तो ये सेकेंड कहने का मतलब है कि यहाँ पास यदि हम लोग वर्ग की जब बात करते हैं तो वहाँ जन्म की कोई महत्व नहीं होती, बल्कि महत्व किसकी होती है, आयु की होती है, शिक्षा की होती है, संपत्ति की होती है, है ना, लिंग की होती है, स्थान, निवास स्थान के आधार पर जो होती है, तो इन सब के आधार पर इसमें जो उच्च और नीच वर्ग का निर्धारण होता है। लेकिन यहाँ जन्म का कोई निर्धारण नहीं होता, क्योंकि जन्म के बाद उनको इतनी स्वतंत्रता रहती है कि वो किसी भी वर्ग में वो जा सकता है, तो इसलिए इसको जन्म का कोई इसमें महत्व नहीं होता। ठीक है फ्रेंड्स, अब सेकंड कुछ विशेषताएं देख लेते हैं। सेकंड विशेषता आता है वो है कम स्थिरता। कैसे कम स्थिरता? तो एक वर्ग को त्याग कर दूसरे वर्ग की सदस्यता ग्रहण की जा सकती है। मतलब ये क्या है, कम स्थिरता है इसमें, कोई एक स्थिरता इसमें पाई नहीं जाती। कैसे नहीं पाई जाती? क्योंकि किसी भी व्यक्ति के द्वारा कभी भी उस वर्ग को छोड़ा जा सकता है और उसमें शामिल हो जा, हुआ जा सकता है। तो इस प्रकार से जो ये वर्ग की जो व्यवस्था होती है वो क्या है, कम स्थिरता वाली होती है। सेकेंड पॉइंट है वो है उपवर्ग होता है, और प्रत्येक वर्ग में उपवर्ग पाए जाते हैं फ्रेंड्स। तो यही बात है कि जो वर्ग होता है वो उपवर्गों में विभाजित रहता है, तो इस आधार पर इसमें उपवर्ग पाया जाता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट है सामान्य जीवन अवसर, और इसमें जो लोग हैं वो अपनी आवश्यकताओं के आधार पर, अपनी ज़रूरतों के आधार पर जो समाज है उसमें जीवन जीने का उसको अवसर दिया जाता है कि वो आप किसी भी वर्ग में आप जा सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं है। तो यहाँ पास कहा जाए तो जो समान जीवन के अवसर जो है जीने की वो इसमें दिया जाता है, उसको किसी प्रकार से उसमें रोक टोक नहीं किया जाता। ठीक है, तो यही चीज़ है समान जीवन अवसर। सेकेंड है पूर्णतः अर्जित। अब पूर्णतः अर्जित कहने का मतलब है कि जो वर्ग होता है वो क्या होता है, पूरी तरह से अर्जित किया जाता है। ठीक है, पूरी तरह से अर्जित किया जाता है। आपका मन है तो आप उसमें शामिल हो जाओ और आपका मन नहीं है तो आप वहाँ से निकल जाओ, मतलब लेकिन उसमें जब तक आपको रहना है तो उसके जो भी नियम है, कानून है, उसको मानना पड़ेगा आपको, उसमें बाध्य होता है। तो यही होता है पूर्णतः अर्जित। ठीक है, सेकेंड है वो है सामान्य जीवन।
अब सामान्य जीवन कहने का मतलब है कि एक वर्ग के लोगों का जीवन जीने का तरीका लगभग समान होता है और इसमें जो लोग रहते हैं, जो वर्ग में लोग रहते हैं, कोई भी एक वर्ग लेके बात करते हैं तो उसमें जितने भी लोग रहेंगे तो उनका जो जीने का जो तरीका होगा, जो ढंग होगा, वो क्या होगा, लगभग लगभग एक समान रहते हैं। ठीक है, तो यही बात है, ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है। तो सामान्य जीवन इसमें पाया जाता है। सेकेंड पॉइंट है वो है वर्ग की अनिवार्यता। तो वर्ग की अनिवार्यता कहने का मतलब है कि जो लोग रहेंगे, जो जिस वर्ग में रहेंगे तो वर्गों को क्या करेंगे, वो अनिवार्यता प्रदान करेंगे। मतलब जो वर्ग है उसके प्रति वो क्या करेंगे, वो भावना जो है, प्रेम भाव की भावना उसमें निहित होगी, उसमें पाई जाएगी, उसके प्रति उनको रखा जाएगा। ठीक है, तो यही बात है, वर्ग की अनिवार्यता इसमें पाई जाती है। ठीक है, और ये अनिवार्यता क्यों है, क्योंकि प्रत्येक लोगों को समुदाय में, समाज में जितने भी लोग रहते हैं उनको क्या करना पड़ता है, किसी न किसी समाज में रहना पड़ता है और समाज में ही वर्ग होते हैं, तो वर्ग के अंतर्गत इनको किसी एक वर्ग को चुनाव यहाँ करना पड़ता है। मतलब जो वर्ग है उसकी अनिवार्यता इसमें होती है, किसमें, समाज में। ठीक है, तो ये हो गया क्लियर। अब थोड़ा हम लोग समझ लेते हैं कि जो जाति और वर्ग होता है उसमें क्या-क्या अंतर पाई जाती है। चलिए इसको भी समझ लेते हैं। तो यदि हम लोग जाति और वर्ग में अंतर देखते हैं तो इसका जो पहला अंतर आता है फ्रेंड्स वो है जाति एक बंद वर्ग है, जबकि वर्ग में खुलापन पाया जाता है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया है कि जो जाति होती है उसमें क्या है, एक नियम कानून होते हैं, लोग उसमें एक बार घुस गए तो वो बाहर नहीं जा सकते, वो उसी जाति में रहेंगे। लेकिन जो वर्ग होता है ये क्या होता है, एकदम खुलापन होता है, खुला द्वार होता है, यहाँ जो जब भी चाहे ये इसमें शामिल हो सकते हैं और जब भी चाहे यहाँ से निकल सकते हैं। तो इस आधार पर जो होता है वो जाति एक बंद वर्ग है, जबकि जो वर्ग होती है वो क्या है, एक खुलापन होता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट है वो है जाति का आधार जन्म है, वर्ग का नहीं होता। और जाति का जो आधार होता है फ्रेंड्स, ये जाति में जब हम लोग जन्म लेते हैं तो उस आधार पर उस जाति का हम लोग सदस्य बन जाते हैं। लेकिन वर्ग में क्या होता है, कोई जन्म को महत्व यहाँ नहीं दिया जाता, वो जन्म के बाद भी किसी दूसरे वर्ग में जा सकता है और आ भी सकता है। ठीक है, सेकेंड है जाति की सदस्यता प्रदत्त है और वर्ग की अर्जित। और जो सेकंड चीज़ है वो क्या है, जाति की सदस्यता प्रदत्त है, मतलब उसको दिया जाता है, चाहे वो जन्म के समय दिया जा, जन्म के बाद दिया जाए तुरंत, या फिर वो अपने जो भी वंशज है उसके अनुसार से दिया जाए। मतलब जो जाति होती है वो क्या है, प्रदत्त है, किसी के द्वारा दिया जाता है। लेकिन जो वर्ग होता है वो क्या होता है, अपने द्वारा अर्जित किया जाता है। जैसे कि हम लोग अध्यापक बन रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, अर्जित कर रहे हैं, हम अपने मेहनत अपने योग्यता के आधार पर उसका क्या कर रहे हैं, अर्जित कर रहे हैं उसको। तो इसी आधार पर कहा गया है कि जाति सदस्यता प्रदत्त है और वर्ग अर्जित है। जाति को सदस्यों द्वारा दिया जाता है, प्रदान किया जाता है और वर्ग को अर्जित किया जाता है। ठीक है, सेकंड है जाति में पेशे निश्चित हैं, वर्ग में नहीं। और जाति में जो पेशा जो होता है वो निश्चित होता है, जैसे कि ब्राह्मण लोग पूजा पाठ काम करेंगे, क्षत्रिय लोग से रक्षा का कार्य करेंगे। इस प्रकार से वो क्या होता है, जाति में पेशे पाए जाते हैं, वो एक निश्चित व्यवसाय को वो करेंगे। लेकिन वर्ग में ये नहीं पाया जाता कि वो केवल यही कार्य करेंगे, वो किसी दूसरे कार्य को भी कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड पॉइंट आता है वो है जाति में खान पान पर प्रतिबंध है, वर्ग में नहीं। अब सेकंड पॉइंट यही आता है कि जो जाति होता है उसमें खान पान पर प्रतिबंध होता है कि आपको ब्राह्मण हो तो आप लोग को ये चीज़ नहीं खाना है, किसी दूसरे के घर का नहीं खाना है। तो इस आधार पर क्या होती है, उन पर खान पान पर क्या होती है, प्रतिबंध होता है, लेकिन वर्ग में ऐसा नहीं होता। ठीक फ्रेंड्स, सेकंड है जाति अंतर्विवाही है, वर्ग नहीं। और जो जाति होती है फ्रेंड्स वो क्या होती है, अंतर्विवाही होती है। वो अपने जो जाति है उसी के अंतर्गत वो विवाह कर सकते हैं, बाहर नहीं कर सकते। लेकिन वर्ग क्या होता है, वर्ग के अंतर्गत वो किसी भी से भी विवाह कर सकते हैं, यहाँ किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं होता। सेकेंड आता है वो है जाति वर्ग की अपेक्षा स्थायी है। और ये चीज़ यहाँ पास एक चीज़ और जानने वाली है कि जो जाति है, जाति है वो वर्ग की अपेक्षा स्थायी है। कैसे स्थायी है? तो जाति जो होती है वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहती है। जो व्यक्ति जिस जाति में जन्म लेगा वो उसी जाति का सदस्य बनेगा, किसी और जाति का सदस्य नहीं बन सकता। मतलब ये क्या है होता है, जाति स्थायी होता है। और जो वर्ग होता है वो क्या होता है, अस्थायी होता है। जैसे कि कोई भी व्यक्ति कभी भी किसी भी वर्ग में जा सकता है और उस वर्ग को छोड़ के कभी भी वहाँ से आ सकता है। तो इस आधार पर जो होता है वो जाति की अपेक्षा क्या होती है, स्थायी होती है। तो ठीक फ्रेंड्स, आशा करता हूँ समझ में आया होगा। वीडियो समझ में आया तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करें जरूर करिएगा, और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और चैनल में नए हो फ्रेंड्स, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देगा, जाकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।